বাংলাদেশ ভারতে পণ্য আমদানি রপ্তানি কার্যক্রমে গুরুত্বপূর্ণ স্থলবন্দর ঘোজাডাঙ্গা। সম্প্রতি পেঁয়াজ রপ্তানিতে ভারতের নিষেধাজ্ঞার ফলে বন্দরটিতে আটকে পড়েছে শত শত পেঁয়াজ ভর্তি ট্রাক। আগের এলসি করা থাকলেও এখনও খালাস হয়নি শত শত টন পেঁয়াজ।
अस्सलामुअलैकुम। तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। मैं हूं जुनैद अली और आप देख रहे हैं Junaid Ali Official। आज बात करेंगे कि भारत ने बांग्लादेश के ऊपर प्याज के ऊपर पाबंदी क्या लगाई कि उसके बाद अब देखें तो भारत के जो एक्सपोर्टर हैं, भारत के जो ट्रांसपोर्टर हैं, भारत के जो किसान हैं, सब के सब नुकसान उठा रहे हैं। और यहां पर भरपूर तरीके से रिक्वेस्ट की जा रही है कि बांग्लादेश ये प्याज ले ले। बांग्लादेश के एक्सपोर्टर वो सामान ले नहीं रहे, वो प्याज ले नहीं रहे। और उसके बाद अब देखें तो ट्रांसपोर्टर काफी परेशान है कि हमें यहां पर खड़े हुए एक महीने से ऊपर हो गए हैं दिन, और यहां पर बहुत ज्यादा परेशानी है, प्याज खराब हो रहा है और बांग्लादेश ने भी इसको लेने से इनकार कर दिया, जिसके बाद भारतीय किसान काफी ज्यादा परेशान है, भारतीय किसान काफी ज्यादा तकलीफ में है, ट्रांसपोर्टर भी काफी परेशान है कि एक महीना हो गया है हम यहां पर खड़े हुए हैं, यहां से अब बांग्लादेश भी प्याज नहीं ले रहा, यहां पर खड़े होने का टैक्स भी देना पड़ता है, गाड़ी के टोकन भी देने पड़ते हैं, टोकन के साथ साथ गाड़ी के अखराजात भी हैं, जिसकी वजह से ट्रांसपोर्टर बहुत ज्यादा परेशान है। और यहां पर शिकवा किया जा रहा है कि हमारी हुकूमत की वजह से, हमारी नाअहल हुकूमत की वजह से ये सारे इकदामात हुए हैं। बांग्लादेश का बॉर्डर बंद कर देना, बांग्लादेश को बैन कर देना, और ऊपर से भारतीय किसान परेशान हो चुके हैं। और यही बात की जा रही है कि हमें सबसे ज्यादा तकलीफ हमारी हुकूमत ही हमें दे रही है। भारत के अंदर प्याज को वो कीमत नहीं मिल रही जो बांग्लादेश से मिल रही है। उसके बाद भारतीय किसानों ने अब वहां पर भी एहतजाज शुरू कर दिया है कि क्या भारतीय हुकूमत यहां पर दोगलापन दिखाते हुए हमारा मुआशी कत्ल करना चाहती है? क्या हमें यहां पर इबरत का निशान बनाया जा रहा है कि आज हमारे प्याज की जो कदर कीमत बांग्लादेश दे रहा है, भारत में वो मिल नहीं रही और हमारी हुकूमत इंतकामी कार्रवाइयां कर रही है। अब देखते हैं कि मीडिया के ऊपर क्या बात कर रहे हैं, भारतीय ट्रांसपोर्टर क्या बात कर रहे हैं, भारतीय किसान क्या बात कर रहे हैं। तो वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। वीडियो की तरफ बढ़ने से पहले आप दोस्तों से गुजारिश है, अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ बने बेल आइकॉन को भी दबाएं ताकि आपको वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलता रहे। चलें वीडियो शुरू करते हैं जी। 1 2 3 गो।
পেঁয়াজ নিয়ে এবার বেশ বিপদে ভারতের ব্যবসায়ীরা। পশ্চিমবঙ্গের ঘোজাডাঙ্গা সীমান্তে খালাসের অপেক্ষায় শত শত পেঁয়াজের ট্রাক। নিষেধাজ্ঞার কারণে বন্ধ রয়েছে খালাস কার্যক্রম। এতে কোটি রুপি ক্ষতির শঙ্কায় রয়েছেন ব্যবসায়ীরা। পশ্চিমবঙ্গ থেকে কমল দত্তের পাঠানো তথ্য ছবিতে বিস্তারিত।
বাংলাদেশ ভারতে পণ্য আমদানি রপ্তানি কার্যক্রমে গুরুত্বপূর্ণ স্থলবন্দর ঘোজাডাঙ্গা। সম্প্রতি পেঁয়াজ রপ্তানিতে ভারতের নিষেধাজ্ঞার ফলে বন্দরটিতে আটকে পড়েছে শত শত পেঁয়াজ ভর্তি ট্রাক। আগের এলসি করা থাকলেও এখনও খালাস হয়নি শত শত টন পেঁয়াজ। রপ্তানিকারক ও ট্রাক চালকরা জানান, দুই সপ্তাহেরও বেশি সময় ধরে বন্দরে আটকে আছে নাসিক, মহারাষ্ট্র, পাঞ্জাব, বেঙ্গালুরু থেকে আসা পেঁয়াজের চালান। খালাস কার্যক্রম বন্ধ থাকায় নষ্ট হচ্ছে হাজার হাজার টন পণ্য। অপরদিকে প্রতিদিন গুনতে হচ্ছে বন্দরের পার্কিং চার্জ। এতে লোকসানের শঙ্কায় ব্যবসায়ীরা। শিগগিরই পেঁয়াজ খালাসের দাবি জানান তারা।
আচ্ছা এই যে পার্কিংয়ে দাঁড়িয়ে আছি তার ড্যামেরেজ পার্কিং চার্জ পাঁচশো টাকা করে কে দিবে এগুলো?
हमका तो एक लाख रुपए का किस्त है गाड़ी का। एक महीना खराब हो गया। तो पार्किंग का पैसा हमारा कितना नुकसान हुआ यहाँ पर। नहीं जा रहे वो बोला बॉर्डर बंद हो गया ये यहाँ पर खाली नहीं कर रहे। आज खाली करने लगे बोला फिर भरेंगे इसमें खाली करके। फिर दोबारा भरेंगे फिर बांग्लादेश में लेके जाएंगे।
अच्छा।
तो हमारे को फंसा के रखा हुआ है उन्होंने।
गाड़ी अनलोडिंग नहीं हो रहा है जो प्याज का निर्यात बंदी है वो सरकार ने लगा दिया है उसके वजह से प्याज बांग्लादेश में जा नहीं रहा है और बांग्लादेश का पार्टी भी गाड़ी खाली नहीं कर रहा है। आठ दिन हो गए हमारे को इधर।
এই প্যাচগুলো আসলে পচনশীল পচনশীল হওয়ার কারণে প্রচুর ক্ষতি হচ্ছে, কোটি কোটি টাকার ক্ষতি হচ্ছে এক্সপোর্টারদের এবং গাড়ির ড্রাইভার খালাসিদের মাইনে গুনতে হচ্ছে, ডিসি দিতে হচ্ছে, এই নিয়ে প্রচুর সমস্যার মধ্যে আছি আমরা এখন। আমরা চাইছি যাতে এই পেঁয়াজগুলো এক্সপোর্ট হতে পারে, তার একটা সুরাহা করলে গভর্নমেন্ট বা অনুমতি দিলে তাহলে এক্সপোর্টাররা আর কি কিছুটা বেঁচে যাবে।
চলতি বছর ভারতে পেঁয়াজের দাম বেড়েছে দ্বিগুণ। প্রাকৃতিক দুর্যোগে মহারাষ্ট্রসহ অনেক জেলায় ক্ষতি হয়েছে ফলনের। বাজার স্বাভাবিক রাখতে রপ্তানিতে নিষেধাজ্ঞা দেয় ভারত, যা বহাল থাকবে আগামী বছরের একত্রিশ মার্চ পর্যন্ত।
तो जी व्यूवर, ये थी वीडियो और आपने देखा कि यहाँ पर ट्रांसपोर्टर बहुत ज़्यादा परेशान है कि हमें एक महीना हो गया है यहाँ पर प्याज लोड करके खड़े हुए, अब बंदरगाह भी बंद है, बॉर्डर भी बंद है, तो हमें सबसे ज़्यादा तकलीफ हो रही है कि प्याज यहाँ पर ख़राब हो रहा है, हज़ारों टन प्याज ख़राब हो रहा है बांग्लादेश का बॉर्डर बंद होने से, बांग्लादेश को बैन करने से। तो यहाँ पर जिम्मेदार कौन है? यहाँ पर जिम्मेदार है नरेंद्र मोदी, यहाँ पर जिम्मेदार है अमित शाह, यहाँ पर जिम्मेदार है वो इंतजामिया जो हवस में जो इंतकामी कार्रवाइयाँ कर रही है बांग्लादेश के साथ। बांग्लादेश को जिस चीज की जरूरत थी, भारतीय किसान उससे अच्छा मुनाफा कमा रहे थे। भारत के बांग्लादेश को बैन करने से भारतीय किसान भी परेशान है, नुकसान उठा रहे हैं, भारतीय ट्रांसपोर्टर भी परेशान है, भारतीय एक्सपोर्टर भी परेशान है। बांग्लादेश ने भी ये प्याज लेने से मना कर दिया कि अभी हमें ये प्याज नहीं चाहिए। ये एक महीने से खड़े हुए ट्रकों के ऊपर जो प्याज है ये खराब हो चुका होगा। हमने पहले भी देखा कि भारतीय एक्सपोर्टर ख़राब प्याज बांग्लादेश को दे देता है, पैसे अच्छी कीमत ले लेता है और जो प्याज ख़राब हो चुका होता है खड़े खड़े वो बांग्लादेश को दे दिया जाता है, जिसके बाद बांग्लादेश को काफ़ी ज़्यादा नुकसान भी उठाना पड़ा है। तो एक दफ़ा फिर वैसा ही माहौल बना है, एक महीने से ट्रक खड़े हुए हैं और ये प्याज ख़राब हो रहा है और इसका नुकसान किसको हो रहा है? भारतीय किसानों को। इसका नुकसान किसको हो रहा है? भारतीय हुकूमत को। इसका नुकसान किसको हो रहा है? भारतीय ट्रांसपोर्टर को। इसका नुकसान किसको हो रहा है? भारतीय एक्सपोर्टर को। तो सबसे ज्यादा कुल मिलाकर देखें तो भारत को ही इसका सबसे ज्यादा नुकसान हो रहा है, लेकिन इंतकामी कार्रवाइयां बांग्लादेश के साथ की जा रही हैं। बांग्लादेश को सजा दी जा रही है। बांग्लादेश को कोई फर्क नहीं पड़ता, वो भारत से प्याज खरीदे, वो चीन से खरीदे या पाकिस्तान से खरीदे। भारत के बैन करने के बाद बांग्लादेश ने फौरी इकदामात किए। बांग्लादेश को पता था कि ये ऐसी हरकतें करते हैं और इसी टाइम पे करते हैं, तो बांग्लादेश ने पहले से तैयारी की हुई थी। बांग्लादेश के एक्सपोर्टर ने क्या किया, इंपोर्टर ने क्या किया, बांग्लादेश के इंपोर्टर ने चीन से प्याज मंगवा लिया, पाकिस्तान से प्याज मंगवा लिया और भारत को अब टका सा जवाब दे दिया, आईना दिखा दिया कि आप जो हरकतें पहले करते थे अब वो नहीं चलने वाली, क्योंकि अब हमें आदत हो चुकी है आपकी, हमें पता चल चुका है कि आप हमारे साथ किस तरह का रवैया करते हैं, किस तरह हमारे साथ इंतकामी कार्रवाइयां करते हैं। तो अब सबसे ज्यादा नुकसान भारत के किसानों का, भारत के ट्रांसपोर्टर का, भारत के एक्सपोर्टर का हो रहा है। तो कुल मिलाकर देखें तो सबसे ज्यादा नुकसान भारत का ही हो रहा है। तो ये थी आज की वीडियो। आप इस वीडियो के बारे में क्या कहना चाहते हैं जरूर कमेंट करके हमें बताइएगा। बहुत शुक्रिया।